I Pankaj Kawatra welcome you in my YouTube channel. और आज वाले इस वीडियो में मैं फिर आपके लिए एक बहुत ही अच्छी जानकारी लेकर आया हूं और आज की इंफॉर्मेशन उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनके पास स्किल सब्जेक्ट है shorthand. Shorthand skill subject eleventh और ट्वेल्थ में आपको आपने पढ़ना होता है और ट्वेल्थ क्लास में CBSE का एग्जाम होता है, थ्योरी का एग्जाम, प्रैक्टिकल एग्जाम आपका स्कूल में होता है। तो थ्योरी वाले एग्जाम में किस तरह के प्रश्न आते हैं, अक्सर स्टूडेंट्स के मन में भय रहता है, डर रहता है कि वो पेपर कैसा होगा, पैटर्न क्या होगा, कितने क्वेश्चन आएंगे, क्या चॉइस होगी या नहीं होगी। तो आज वाला वीडियो अगर आप देखेंगे तो आपको सारे प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। और इसी तरह के सैंपल प्रश्न पत्र आपने अगर दो तीन प्रश्न पत्र कर लिए तो आपका तो बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे और फियर तो एकदम गायब हो जाएगा, आपको पेपर सॉल्व करने में बहुत आसानी होगी। तो आप एक प्री बोर्ड वाला पेपर कर लें, एक ही आज वाला Sample Paper कर लें और कुछ और Sample Paper करना चाहते हो तो इसी चैनल पर आपको मिल जाएंगे। तो बताते हैं पैटर्न किस तरह का होगा। तीन घंटे का पेपर होगा, ट्वेंटी फोर क्वेश्चन होंगे, आपको ट्वेंटी फोर नहीं करने हैं, CBSE ने आपके लिए चॉइस दी है, आपको सेवनटीन क्वेश्चन करने हैं। हाँ, सेवनटीन क्वेश्चन करते समय आपको ये ध्यान रखना है कि फर्स्ट सिक्स क्वेश्चन कंपलसरी हैं, ठीक। उसके बाद वाले जो क्वेश्चन होंगे उसमें आपको चॉइस है और आपने बाद वाले जो सिक्स के बाद जो क्वेश्चन बचेंगे उसमें से इलेवन क्वेश्चन करने हैं, यानी इलेवन और शुरू के सिक्स आपको सेवनटीन क्वेश्चन करने हैं। तो आपके पास बहुत अच्छी चॉइस है, घबराने की कोई जरूरत नहीं। और करिकुलम, करिकुलम की बात करें तो आपको सिक्स जो मेन सब्जेक्ट है उसकी बुक में सिक्स यूनिट में से ही आपने प्रश्न आएंगे और ज्यादा बड़ी बुक नहीं है। अदर सब्जेक्ट की बुक्स के कंपैरिजन में आपकी बुक के यूनिट कम है और बुक आपने देखी होगी। अगर आप अदर सब्जेक्ट्स की बुक्स देखें, किसी किसी सब्जेक्ट में दो या तीन बुक्स होती हैं, आपके पास एक ही बुक है। बहुत अच्छा करिकुलम है, बहुत अच्छा आप स्कोर ला सकते हैं। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो it means आप अच्छी स्टडी करना चाहते हैं। तो मैं बता रहा था तीन घंटे का पेपर होगा, चौबीस क्वेश्चन सत्रह करने हैं और हर क्वेश्चन में शुरू के जो सिक्स क्वेश्चन है उसमें भी आपको चॉइस मिलेगी। पहला प्रश्न आपके लिए जो होगा वो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल टॉपिक में से आएगा और टेन मार्क्स का एम्प्लॉयबिलिटी स्किल होगा। और इसी तरह बाकी के पहले के बाद जो दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांच क्वेश्चन जो होंगे वो होंगे छठे तक पांच क्वेश्चन जो आएंगे वो आपके सब्जेक्ट स्किल में से होंगे और एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन होंगे, यानी वन वर्ड में उसका उत्तर होगा या वन टू वर्ड में, और आपको चॉइस वाले क्वेश्चन होंगे, short question answer one mark के होंगे। और इस तरह से आपका पूरा प्रश्न पत्र, ज्यादा वीडियो को इंट्रो को बड़ा ना करते हुए चलते हैं मेन टॉपिक आज का सैंपल प्रश्न पत्र 2024 एग्जाम के लिए शॉर्ट हैंड subject code 825. As you are watching on your screen, there is a sample question paper for class 12, session 2023-24, shorthand English subject code number 825. CBSE ने अपनी साइट पर एक सैंपल प्रश्न पत्र अपलोड किया है स्टूडेंट्स के लिए किस तरह का प्रश्न पत्र आएगा। ये सैंपल प्रश्न पत्र है, लगभग इसी तरह का प्रश्न पत्र आएगा। आप इस वीडियो को ध्यान से देखें, आपको सारी इंस्ट्रक्शन गाइडलाइंस दी जाएंगी कि किस तरह से आपने प्रश्न पत्र को सॉल्व करना है, किस तरह के प्रश्न आते हैं, किस यूनिट से कौन से प्रश्न आएंगे, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के कौन से प्रश्न आएंगे और कितने प्रश्न आएंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जनरल इंस्ट्रक्शन, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपने इसको ध्यान में रखना है। और 24 क्वेश्चंस जैसा कि आपके सामने है, 24 क्वेश्चंस होंगे, 2 सेक्शंस होंगे, सेक्शन ए और बी में क्वेश्चन पेपर डिवाइड होगा। आपको पहले सेक्शन में 6 क्वेश्चन होंगे और दूसरे वाले सेक्शन में 18 क्वेश्चन होंगे, कुल मिलाकर 24 क्वेश्चन होंगे। लेकिन आपको चॉइस भी है। पहले सेक्शन के 6 क्वेश्चन आपने करने हैं, कंपलसरी हैं, और दूसरे सेक्शन में आप 18 में से 11 क्वेश्चन ही करने हैं। तो टोटल आपको 17 क्वेश्चन के ही उत्तर देने हैं। बहुत ही सरल सिंपल प्रश्न पत्र है, आपको चॉइस भी दी जा रही है CBSE ने। अगर आपने जो अपनी स्टडी थोड़ा मन लगा कर की है और आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। देखते हैं, हाँ, 3 आवर्स में आपने 17 क्वेश्चन करने हैं, तो टाइम लिमिट आपने ध्यान रखनी है, क्वेश्चन ध्यान रखने हैं, और ये सब चीज़ें अगर आपको पहले से ही पता होंगी तो आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। अब चलते हैं आगे, सेक्शन ए में किस तरह के प्रश्न आएंगे। यहाँ सेक्शन ए में जो 6 क्वेश्चन होंगे टोटल, और इनमें ध्यान रखना है नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, यानी ये MCQ टाइप शॉर्ट क्वेश्चन होंगे, 1 मार्क वाले होंगे, और हर प्रश्न के साथ कुछ इंस्ट्रक्शन दी होंगी, वो भी आपने प्रश्न जैसे ही आएगा आपने पहले इंस्ट्रक्शन पढ़नी है। और उसके बाद आ जाते हैं subjective type question. Subjective type question जैसे कि आपको पहले ही पता है 18 क्वेश्चन है, 11 के आंसर देने हैं, और इसमें भी आपको वर्ड्स लिमिट और अन्य इंस्ट्रक्शन जो है प्रश्न के साथ ही दी होंगी, जिनको आपने ध्यान में रखना है। अब चलते हैं प्रश्न पत्र की ओर। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, और ये वाले पहले प्रश्न ध्यान देना है, इंस्ट्रक्शन हर प्रश्न के साथ है। ये एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के प्रश्न है और 6 क्वेश्चन है, आपने 4 के ही उत्तर देने हैं। तो यहाँ भी आपको चॉइस है और आपको मिलेंगे 4 मार्क, यानी 1 मार्क का एक प्रश्न है।
सबसे पहला प्रश्न आपके लिए स्क्रीन पर, व्हाट इज सेंटेंस। बहुत ही सरल प्रश्न है। सेंटेंस क्या होता है, यानी वाक्य किसे कहते हैं। अगर आप हिंदी माध्यम से समझना चाहें तो आपको थोड़ा सा इसको कन्वर्ट करना होगा। तो इंग्लिश शॉर्ट हैंड में सारा प्रश्न पत्र इंग्लिश मीडियम का ही आएगा, हिंदी का नहीं होगा। तो व्हाट इज सेंटेंस, सेंटेंस से आप क्या समझते हैं, सेंटेंस की डेफिनेशन देनी है। Next question, question number two, Meena is creative. Meena आ, किसी का नाम है, वो क्रिएटिव है, क्यूरियस है, एक्टिव है, फ्लेक्सिबल है, एडवेंचरस है। She is interested in learning new things, और नई चीज़ें सीखने में इंटरेस्टेड है। Meeting new people and making friends, and like likes visiting new places, और नए नए स्थानों पर विजिट करने की उसको लाइकिंग है उसकी। Identify the type of personality, तो आपने उसकी पर्सनैलिटी कैसी है ये पहचानना है और आपको मिलेगा वन मार्क। ठीक, clear. Next question number three, what is the shortcut key to print a spreadsheet. अगर आप स्प्रेडशीट प्रिंट करेंगे तो शॉर्टकट कमांड यानी स्पीड की क्या होगी, आप कौन सी स्पीड की यूज़ करेंगे, शॉर्टकट की यूज़ करेंगे, वो आपने बताना है, आपको मिलेगा वन मार्क। और घबराने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की नहीं ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि सिक्स क्वेश्चन है, अगर आपको कोई एक प्रश्न या दो प्रश्न नहीं आते तो आप उसकी जगह दूसरे प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, डिफाइन अ स्टार्टअप। स्टार्टअप की डेफिनेशन देनी है और इसके लिए आपको मिलेगा वन मार्क। फिर एक बार बता दें, अगर आपको कोई प्रश्न नहीं आता तो टेंशन ना लें, आप बदले में दूसरा प्रश्न भी कर सकते हैं। पांचवा प्रश्न, पहले प्रश्न का पांचवा भाग, write the full form of UNEP। अब UNEP का पूरा नाम आपने लिखना है और ये भी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल वाली बुक में आपको आंसर मिल जाएगा। अगर आपको आंसर भी देखने हैं तो नेक्स्ट वाला वीडियो जो होगा उसमें मैं आपको आंसर भी एक्सप्लेन कर दूंगा। तो फिलहाल देखते हैं कैसे कैसे प्रश्न एग्जाम में आते हैं और ये वीडियो एंड तक देखेंगे तो आपको ये भी आइडिया लग जाएगा कि आपकी स्टडी अब तक कैसी हुई है, कितना आपको और स्टडी करनी है। एग्जाम में अभी बहुत टाइम है, प्री बोर्ड का एग्जाम आप दे रहे होंगे तो प्री बोर्ड से भी आपको आइडिया लग जाएगा और ये वाला पेपर देख लेंगे तो आपको बहुत अच्छी स्टडी, कम से कम लास्ट तीन साल के पेपर आपको देख लेने चाहिए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले प्रश्न का छठा भाग, what will you do to select an entire worksheet. पूरी वर्कशीट सिलेक्ट करने के लिए आप क्या करते हैं ये बताना है, कैसे करते हैं वो आपका उत्तर होगा, आपको मिलेगा वन मार्क। और पहले छः प्रश्न कंपलसरी हैं। अब दूसरा भाग, शॉर्ट क्वेश्चन MCQ वाले क्वेश्चन है और सेवन क्वेश्चन है। दूसरे प्रश्न में सेवन क्वेश्चन है, इसके पार्ट हैं और फाइव के ही उत्तर देने हैं। यहाँ फिर आपको बहुत अच्छी चॉइस CBSE द्वारा दी गई है। तो देखते हैं क्या प्रश्न है। पहला प्रश्न है dash vowel plus any other vowel.
डैश वावल हो और कोई उसके साथ दूसरा वावल हो, रिप्रेजेंट्स एंगुलर साइन डाइफोन। डाइफोन का एंगुलर साइन ये जो ऊपर बना हुआ है ये आप देख रहे होंगे, इस तरह का एंगुलर साइन होता है डैश वावल और एनी अदर वावल के लिए। तो will be written according to blank sounded vowel. किस तरह से ब्लैंक में आपने जो भी आपका उत्तर है वो देना है कि डैश वावल और उसके साथ कोई दूसरा वावल होता है तो किस साउंड के अकॉर्डिंग लिखा जाता है। अब चलते हैं दूसरे प्रश्न का दूसरा भाग। When there is a final vowel after W, W के बाद अगर फाइनल में वावल आ जाता है तो द फॉलोइंग इज यूज्ड, निम्नलिखित को यूज़ करते हैं। तो दो ऑप्शन है, सेमी सर्कल यूज़ करते हैं या डब्ल्यू कॉन्सोनेंट। इन दोनों में से एक उत्तर सही है जो आपने बताना है और आपका उत्तर सही होगा तो आपको मिलेगा वन मार्क। क्वेश्चन नंबर थ्री, दूसरे प्रश्न का तीसरा भाग, after S K the consonant L is written in which direction, यानी एस के कॉन्सोनेंट के बाद एल कौन सी डायरेक्शन में लिखा जाता है, अपवर्ड या डाउनवर्ड, आपको पता होगा। और प्रश्न के उत्तर जानने के लिए आपको नेक्स्ट वीडियो देखना है। और फिलहाल आप अपनी बुक से, टेक्स्ट बुक से कोशिश करें कि कितने प्रश्नों के आप उत्तर जानते हैं या आप सर्च कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, दूसरे प्रश्न का चौथा भाग, before consonant V ish is written in which direction. Consonant V जो है, कॉन्सोनेंट वी से पहले जो इश आएगा वो किस डायरेक्शन में लिखा जाएगा, आपने इसका उत्तर देना है। किसी भी प्रश्न में अगर आपको उत्तर देने में असुविधा हो रही है तो आपके पास चॉइस है, सेवन में से फाइव क्वेश्चन के ही उत्तर देने हैं। Next question number five, two vowel sounds coming simultaneously, दो वावल की साउंड एक साथ आ रही है बट बीइंग प्रोनाउंस सेपरेटली, लेकिन अलग अलग बोली जा रही है तो उसे क्या कहते हैं, ये आपका प्रश्न है और आप उत्तर देंगे तो मिलेगा one mark. Next question number six, the L consonant L will be written blank है if it is preceded by a vowel and followed by N, उसके शुरू में वॉवल आएगा और बाद में एन आएगा तो एल किस डायरेक्शन वाला लिखा जाएगा, तो आपका उत्तर डायरेक्शन अगर आप सही बताते हैं मिलेगा वन मार्क। दूसरे प्रश्न का सातवां भाग, consonant ish will be written, ish जो है स्ट्रोक लिखा जाएगा इन, यहाँ डायरेक्शन पूछी गई है, when it occurs between B and P, B और पी के बीच पे जब इश आता है तो कौन सी डायरेक्शन वाला इश लिखा जाता है। तो ये था दूसरा प्रश्न। चलते हैं प्रश्न संख्या थ्री, प्रश्न संख्या तीन की ओर।
इसमें भी आपने इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना है। सेवन क्वेश्चन है, सिक्स के ही उत्तर देने हैं। और आपके सामने पहला प्रश्न, इनिशियल कॉम, शुरू में किसी वर्ड में कॉम आता है तो represented by light dot in the, light dot से रिप्रेजेंट करते हैं इन द, कहाँ, ऑफ द स्ट्रोक, और स्ट्रोक के किस जगह पर यूज होता है। तो आपका उत्तर अगर सही है तो मिलेगा वन मार्क। और जैसे कि पहले ही आपको बता दें नेगेटिव मार्किंग नहीं है इन प्रश्नों में, जो शुरू के सिक्स क्वेश्चंस हैं वहाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। आ, दूसरा प्रश्न है इनिशियल मैग्ना, शुरू में किसी वर्ड में मैग्ना आ जाए तो वो रिप्रेजेंट किया जाता है कॉन्सोनेंट एम। अब यहाँ कॉन्सोनेंट एम से तो रिप्रेजेंट किया जाता है, लेकिन पूछा यह गया है कि ज्वाइन होता है या डिसज्वाइन होता है। जो भी उत्तर सही है वो आप दे सकते हैं कि आपका उत्तर कौन सा सही है, ज्वाइन वाला या डिसज्वाइन वाला। अगर आप सही उत्तर देते हैं आपको मिलेगा वन मार्क। अब चलते हैं नेक्स्ट, तीसरा प्रश्न, ग्रामलॉक्स आर आल्सो, यहाँ भी ग्रामलॉक्स प्रीफिक्स, प्रीफिक्स के रूप में ग्रामलॉक्स यूज्ड और नॉट यूज्ड, दो ऑप्शन है, आपका जो भी उत्तर होगा वन मार्क दिलाएगा। पाँच, चौथा प्रश्न, तीसरे प्रश्न का चौथा भाग, शुरू में ब्लैंक है, will be indicated by final dash. Final dash से क्या इंडिकेट होता है, तो आपको वन मार्क मिलेंगे। और तीसरे प्रश्न का पांचवा भाग, mentally is represented by disjoining. Mentally जो है किस चीज़ को डिसजॉइन से रिप्रेजेंट किया जाता है। नेक्स्ट, तीसरे प्रश्न का छठा भाग, ज्वाइंड और डिसजॉइंड एल, ज्वाइन होता है और डिसजॉइन होता है एल, रिप्रेजेंट किस साउंड को रिप्रेजेंट करता है सफिक्स में अगर हमें लिखना हो तो। और तीसरे प्रश्न का सातवां भाग, सात प्रश्न है, छः के उत्तर देने हैं, ये भी ध्यान रखना है। Medially the sound of ing, middle में जो इंग की साउंड होती है कैसे रिप्रेजेंट करते हैं आप उसको, आ, सही उत्तर आपको दिलाएगा वन मार्क। तो अब चलते हैं चौथा प्रश्न। शुरू के छः प्रश्न कंपलसरी हैं, लेकिन देखो प्रश्न पत्र डिजाइन करने वाले ने कितनी छात्रों की, स्टूडेंट्स की सुविधा का ख्याल रखा है। यहाँ पर चौथे प्रश्न में छः प्रश्न हैं, पाँच के उत्तर देने, एक प्रश्न अगर आप कहीं भी दुविधा में हैं तो उसे छोड़ सकते हैं। चौथे प्रश्न का पहला भाग है a shorthand contraction is consisting of at least, shorthand के कॉन्ट्रैक्शन में कम से कम कितने स्ट्रोक होते हैं, आपको उत्तर सही देंगे तो वन मार्क मिलेगा, नहीं तो आप कोई भी एक प्रश्न छोड़ सकते हैं चौथे प्रश्न में। चौथे प्रश्न का दूसरा भाग, दा, दा के बाद ब्लैंक है, contractions are formed by omitting the medial और फाइनल स्ट्रोक्स।
अब ये कौन से कॉन्ट्रैक्शन बनते हैं जिसमें मीडियल और फाइनल स्ट्रोक ओमिट होते हैं? कॉन्ट्रैक्शन आपको पता होगा दो तरह के होते हैं, कोई भी एक उत्तर आपका सही है। चौथा प्रश्न तीसरा भाग, millions, million is represented by. Shorthand में मिलियन जब कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, जब हम राउंड फिगर लिखते हैं तो उत्तर आप देते हैं तो आपको मिलेगा वन मार्क। बहुत सरल प्रश्न है, अगर आपने बुक ठीक से पढ़ी है तो आप उत्तर दे सकते हैं। स्टडी आपकी कैसी है आपको पता होगा। अब फिर भी अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो मुझे लगता है आप जो हैं पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं और आपकी स्टडी अच्छी होगी, आप आसानी से बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। चौथे प्रश्न का चौथा भाग, B consonant is used to represent in figures. Round figures में बी कॉन्सोनेंट किस लिए रिप्रेजेंट होता है? बहुत ही सरल प्रश्न है और थोड़ा भी अगर आपने स्टडी की है तो उत्तर पता होगा। How is the monetary unit of pounds? Pounds shorthand में कैसे लिखते हैं? बहुत ही सरल सरल प्रश्न है मेरे हिसाब से, बाकी आपकी स्टडी पर डिपेंड करता है। और चौथे प्रश्न का छठा भाग, ऑल टुगेदर, ये जो आउटलाइन दिखाई है ये ऑल टुगेदर की आउटलाइन है, is the example of employing for making contraction. Contraction बनाते हैं तो ऑल टुगेदर किस तरह का कॉन्ट्रैक्शन है, और आपने उत्तर सही देना है, वन मार्क्स। एक एक मार्क्स जोड़ते जोड़ते पता नहीं कब आपके सिक्सटी मार्क्स हो जाएंगे और आपने पूरे मार्क्स लाने की तैयारी करनी है। आ, आपके लिए आने वाले एग्जाम के लिए एडवांस में बेस्ट ऑफ लक। अब चलते हैं पांचवा प्रश्न। पांचवें प्रश्न में फिर आपने इंस्ट्रक्शन पढ़नी है। छः क्वेश्चन है, पाँच के उत्तर देने हैं, नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो हम कोशिश करेंगे सभी प्रश्नों के उत्तर देने की। अपवर्ड आर, पहला प्रश्न है upward R and circle S. R upward होगा और एस का सर्कल होगा, ये मॉनेटरी यूनिट में क्या दर्शाता है? तो आपको मिलेगा वन मार्क। पांचवें प्रश्न का दूसरा भाग, S T loop is used. S T loop advance phrasography में किस लिए यूज होता है? आपको मिलेगा वन मार्क। तीसरा प्रश्न, for the addition of other, other जोड़ना है हमने और एडवांस फ्रेजोग्राफी के लिए क्या करना पड़ेगा अदर के लिए। N hook is used to represent, N hook किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है एडवांस फ्रेजो में, वन मार्क आपको मिलेगा। और circle S and shin hook, ये भी एडवांस फ्रेज वाले चैप्टर में से है। सर्कल एस और शन हुक किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, one mark. The method of writing one stroke through another stroke, एक स्ट्रोक को दूसरे स्ट्रोक से जब हम कट करते हैं तो उस चीज़ को, उस प्रिंसिपल को, उस रूल को क्या कहते हैं। तो आपके सामने ये पांचवा प्रश्न जिसमें छः भाग है, पांच के उत्तर देने हैं। अब चलते हैं next sixth question on your screen and you have to give the answer ओनली फाइव। सिक्स क्वेश्चन में भी जो है छः प्रश्न हैं, भाग हैं, आपको पाँच के उत्तर देने हैं। पहला है the word professor is, professor शब्द इंटरसेक्शन में किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है? आपका उत्तर सही है, आपको मिलेगा वन मार्क और गलत उत्तर के नेगेटिव मार्क नहीं होंगे। दूसरा, the stroke J, J stroke से इंटरसेक्शन में क्या रिप्रेजेंट होता है? सही उत्तर आपको दिलाएगा वन मार्क्स, आपके सामने है। लिमिटेड, लिमिटेड जो है इंटरसेक्शन में कैसे लिखा जाता है, आपने वो कॉन्सोनेंट बताना है, लिमिटेड कैसे लिखते हैं। The stroke M, M stroke से इंटरसेक्ट करें तो क्या रिप्रेजेंट होता है। Next question, half length consonant, अगर कॉन्सोनेंट की हाफ लेंथ है, यहाँ ब्लैंक है, is used for forming advance phrase. Advance phrase में हाफ लेंथ जो है स्ट्रोक, कौन सा स्ट्रोक होता है कॉन्सोनेंट जिससे वर्ड या वुड बनता है? सही उत्तर आपको दिलाएगा वन मार्क। एक एक अंक जोड़ते जोड़ते पता नहीं कब आपके सिक्सटी मार्क्स हो जाने हैं। नेक्स्ट, छठे क्वेश्चन का छठा भाग, शुरू में ब्लैंक है, contraction consist of particular words treated in a special और एक्सेप्शनल मैनर। कॉन्ट्रैक्शन आपको पता है दो तरह के होते हैं, किस तरह के कॉन्ट्रैक्शन का ये रूल है, आप उत्तर सही देंगे, मिलेगा वन मार्क। अब आ जाते हैं सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, यहाँ भी आपको चॉइस है। शुरू में जो क्वेश्चन है वो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के हैं, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, फाइव क्वेश्चन है, थ्री के आंसर देने हैं, बहुत अच्छी चॉइस जी। लेकिन यहाँ पर आपको वर्ड लिमिट भी ध्यान रखनी है, ट्वेंटी टू थर्टी वर्ड। जो ऊपर वाले प्रश्न थे उनमें वन मार्क्स वाले और एक दो वर्ड में ही उत्तर था, लेकिन यहाँ ट्वेंटी टू थर्टी वर्ड्स में आपका उत्तर होना चाहिए, यानी दो तीन सेंटेंस होने चाहिए। इसमें पहला प्रश्न है, what are the stages of active listening. Employability skill का पहला यूनिट है, एक्टिव लिसनिंग की स्टेज आपने बतानी है, तो आपको मिलेंगे टू मार्क। और अगर कहीं भी आप किसी तरह की दुविधा महसूस कर रहे हैं, आपके मन में असमंजस है और उत्तर नहीं आ रहा, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन नहीं लेने का। फाइव क्वेश्चन में से थ्री के ही तो उत्तर देने हैं। बहुत अच्छा प्रश्न पत्र डिजाइन किया है। डिफ्रेंशिएट, दूसरा प्रश्न, differentiate between intrinsic motivation and extrinsic motivation. In intrinsic और एक्सट्रिंसिक यानी इंटरनल और एक्सटर्नल मोटिवेशन में डिफरेंस बताना है, आपको मिलेंगे टू मार्क्स। तीसरा प्रश्न, how will you protect your spreadsheet. आप अपनी स्प्रेडशीट को पासवर्ड से कैसे प्रोटेक्ट करते हैं। नेक्स्ट, Fourth, it is important to be decisive as an entrepreneur. Entrepreneur को डिसाइसिव होना महत्वपूर्ण है, इसको आप जस्टिफाई करें, इसके फेवर में आप क्या कहना चाहते हैं। Enumerate the benefits of green job. Green jobs के क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं वो आपने यहाँ पर लिखने हैं और आपको मिलेंगे 2 marks. Next subjective type question, और ये आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड स्किल के हैं। आ, पहला प्रश्न है डिफाइन द रूल्स। अब यहाँ भी ध्यान रखना है, 5 क्वेश्चन है, 3 के ही आंसर देने हैं, 2 मार्क्स के हैं, 20 टू 30 वर्ड्स सबसे पहले इंस्ट्रक्शन फॉलो करनी है। तो define the rules for writing the left medial semi circle. Left medial semi circle के रूल बताने हैं आपने, और यहाँ ध्यान रखना है कि आपने एग्जाम्पल के साथ ही रूल बताने हैं, चाहे प्रश्न में लिखा है या नहीं लिखा है, आपने एग्जाम्पल ज़रूर देने हैं अपने उत्तर को क्लियर यानी स्पष्ट करने के लिए। अगला प्रश्न है डिफाइन डाइफोन। डाइफोन की डेफिनेशन देनी है और उनके साइन भी बताने हैं और पोजीशन, ये सब आपने 2 मार्क्स में उत्तर देना है। शब्द लिमिट जो है ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है what is the difference between prefix and suffix. यहाँ ध्यान रखना है आपको प्रीफिक्स और सफिक्स दोनों में अंतर बताना है। Explain with at least 2 examples, और अंतर बताते समय 2 एग्जाम्पल भी देने हैं कम से कम। Next, define the difference between grammalogues and contraction. ये ग्रामेलॉग्स होते हैं और कॉन्ट्रैक्शन भी होते हैं, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, आपको मिलेंगे 2 मार्क्स, एग्जाम्पल तो आप देंगे ही। Next, write any 2 rules of advance phraseography. Advance phraseography के कोई 2 रूल बताएं जिसमें डबलिंग प्रिंसिपल होता हो। तो आपके सामने चॉइस है, 5 क्वेश्चन है, 3 के आंसर देने हैं, आंसर की जो वर्ड लिमिट है 20 टू 30 वर्ड्स। अब चलते हैं नेक्स्ट 3 मार्क्स वाले क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ भी चॉइस है क्या? हाँ जी बिल्कुल चॉइस है। 3 क्वेश्चन है, 2 के ही आंसर देने हैं। अब यहाँ word limit 30 to 50 words की हो गई है। अब पहला प्रश्न है write down any 3 rules of downward ish. Downward ish के 3 रूल बताने हैं और हर रूल के साथ एग्जाम्पल भी देने हैं। Next, how the ment is represented in case of suffix in shorthand. Suffix shorthand के जो सफिक्स होते हैं उसमें मेंट कैसे आप रिप्रेजेंट करते हैं, 3 नंबर आपको मिलेंगे, आपके मार्क्स जो होंगे, और रूल आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना है। Next question number 13, define the difference between general contraction and special contraction. अब यहाँ जब मैं पहले भी आपको एक प्रश्न आया था जब बताया था कि दो तरह के कॉन्ट्रैक्शन होते हैं, तो यहाँ आपके सामने जो है दोनों के नाम आ गए हैं और एग्जाम्पल सहित आपने डिफरेंस बताना है।
कई बार ऐसा होता है कि किसी दूसरे प्रश्न का क्लू हमें दूसरे प्रश्न में मिल जाता है, तो ये जो ऊपर प्रश्न आए थे उनका क्लू आपको यहाँ से भी मिल सकता है। बहुत ही अच्छा Sample Paper है। इस तरह का पेपर आएगा तो आप बहुत अच्छे 90 अबव मार्क्स ला सकते हैं और उम्मीद करें कि 100 भी आ सकते हैं अगर आपने पिछले तीन साल के प्रश्न पत्र सॉल्व करने सीख लिए। टाइम लिमिट में ध्यान रख के थर्टी थ्री आवर्स में करने हैं और ये प्रश्न पत्र आपने नोट करना है, प्रश्नों के उत्तर लिख कर देखने हैं, ये ध्यान रखना है। अगर आप लिख कर देख लेते हैं और एक प्रश्न पत्र भी अगर आप अच्छे से तीन घंटे में लिख कर देख लेते हैं तो मेरा ये मानना है कि आपको फेल कोई नहीं कर सकता और मार्क्स तो बहुत अच्छे आ ही जाएंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर आपके सामने फोर मार्क्स के क्वेश्चन है, ये आप देख रहे हैं फोर मार्क्स वाले प्रश्न हैं और वर्ड लिमिट हो गई fifty to eighty words, five question है, फिर चॉइस है यहाँ पर। अरे चॉइस बहुत अच्छी है, CBSE आपको फुल फुल पास होने अच्छे मार्क्स लाने का मौका दे रही है। तीन क्वेश्चन आपने करने हैं लेकिन आंसर थोड़ा बड़ा लिखना होगा। फोर्टीन क्वेश्चन में राइट डाउन एनी फोर लिखना है, चार difference between diphthong and diphthong में चार अंतर बताने हैं, ठीक है, तो आपको मिलेंगे फोर मार्क्स। फिफ्टीन क्वेश्चन में आपसे पूछा है any four rules upward ish, upward ish with example के चार रूल आपको और चार नंबर मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है write down the rules in, in का रूल लिखना है, ये S T R, S K R और एच अपवर्ड से पहले जो इन यूज़ होता है विद एग्जाम्पल। एग्जाम्पल भी आपको याद रखने हैं, किसी भी रूल के साथ आपने एग्जाम्पल देंगे तो आपका उत्तर एकदम क्लियर स्पष्ट हो जाएगा। Next question, define any four rules, चार रूल बताने हैं जहां पर इंग सफिक्स यूज होता है और विद एग्जाम्पल बताने हैं। Next write any four rules, यहाँ भी चार रूल बताने हैं एडवांस फ्रेजोग्राफी के जहां हाविंग प्रिंसिपल यूज़ होता है। तो ये था आज का प्रश्न पत्र। टोटल जैसा कि आपको बता ही दिया था ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, पहले सिक्स कंपलसरी हैं, बाद के सेवनटीन में से आपने इलेवन कर रहे हैं। तो ये अगर आपने पूरा कंसेप्ट अपने माइंड में क्लियर कर लिया तो आपको प्रश्न पत्र हल करने में कोई भी परेशानी नहीं होगी और अच्छे मार्क्स लाएंगे। Advance best of luck, thank you for watching और आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाले वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आज की क्लास, ऑनलाइन क्लास यहीं एंड करते हैं। Thank you.